आगे बात करते हैं राद के दूसरे प्रहर की राद 9 से राद 12 बजे के बीच के समय को हम राद का दूसरा प्रहर यानि की निशित कह सकते हैं इस प्रहर में तामसिक और रादिसिक दोनों ही गुड़ होते हैं रादिसिक भी है और टामसिक भी यानि की पूरी प्रह से यो नेगिटिव नहीं हैं इस प्रहर में नई चीजे नहीं खरिदनी चाहिए फूल पत्थय नहीं तोड़ने चाहिए घर में बने खाने का कुछ हिस्सा पश्यों को भिकराना चाहिए इससे घर में बदकत होती है आर्थिक स्थीपी भी इससे मजबूत मानी जाती है इस प्रहर में जिनम लेने वाले बच्चों के अंदर कलात्मक शम्ता काफी अच्छी देखी गई है लेकिन इनकी शिक्षा में कोई न कोई बादा अक्सराती रहती है इनकी भविष्य पर इनकी शिक्षा का कोई ज्यादा प्रभाव ग्यारा प्रभाव नहीं पड़ता यानि कि इनका भविष्य उज्जवल होता है यह जो भी शिक्षा आर्जित करते हैं उससे इनकी भविष्य का कोई संबन नहीं होता